हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड के अंदर हम लोग एक प्रैक्टिकल सीखने वाले हैं जिसके अंदर जो लिस्ट के अंदर जो खास करके जो नंबर लिस्ट होता है, जिसके अंदर हम लोगों ने नंबर स्टोर किए होते, तो उसको हम लोग को करना है शॉर्ट, और उसको हम लोग शॉर्ट बहुत तरीके से कर सकते हैं। तो इसके अंदर हम लोग एक तरीका सीखने वाले हैं जिसको हम लोग बोलते हैं Bubble Sort. तो फ्रेंड, इसको आप अल्गोरिदम भी बोल सकते हो। तो ये सॉर्ट क्या होता है, सॉर्ट कैसे करते हैं, तो ये सब मैं आपको इस एपिसोड के अंदर सिखाने वाला हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, ये एपिसोड देखने से पहले आपको मेरा जो लाइव सिक्स है, जिसके अंदर मैंने आपको दो नंबर को स्वैप करने का लॉजिक बताया था, तो ये वाला लाइव आपको पहले देखना है, क्योंकि इसके अंदर जो हम लोगों ने नंबर स्वैप किया था वही लॉजिक हम लोग Bubble Sort के अंदर यूज़ करने वाले हैं। और अगर आपने पिछले एपिसोड नहीं देखे तो आपको हर एक एपिसोड देखना है और हर एक एपिसोड की आपको प्रैक्टिस ज़रूर ज़रूर करना है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन कि सॉर्टिंग क्या चीज़ है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जो लिस्ट के अंदर जो एलिमेंट होते हैं, जैसे एक लिस्ट है जिसके अंदर 20, 30, 40, 10 कुछ आगे पीछे नंबर है, तो इन शॉर्ट ये लिस्ट के जो एलिमेंट है इसको हम लोग एक लाइन बाय लाइन सेट कर देंगे, तो इसको हम लोग बोलते हैं सॉर्टिंग। तो उसके अंदर दो तरीके आते हैं, एक तो हम लोग को करना होता है असेंडिंग ऑर्डर, मतलब सबसे पहला छोटा होगा, फिर उससे बड़ा एलिमेंट, फिर इस तरीके से नंबर बढ़ता जाएगा, जिसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश के अंदर असेंडिंग ऑर्डर। और अगर आप सबसे पहले जो बड़ा एलिमेंट है, बड़ा नंबर है वो रखोगे, उसके बाद उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, तो इसको हम लोग बोलते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर हम लोग असेंडिंग ऑर्डर में रखते हैं तो इसको आप असेंडिंग सॉर्टिंग भी आप बोल सकते हो। अगर आप इसको कुछ इस तरीके से बड़े से छोटे नंबर में रखते हो तो आप इसको डिसेंडिंग सॉर्ट या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर भी आप बोल सकते हो। तो फ्रेंड्स, सॉर्ट करने के दो तरीके हैं। तो Python के अंदर तो वैसे बहुत सारे तरीके हैं, तो उसमें से दो मेन तरीके हैं वो मैं आपको इस एपिसोड के अंदर सिखाने वाला हूँ। तो एक तो है सॉर्ट function जो इनबिल्ट Python के अंदर मिलता है, खाली आपको लिखना है सॉर्ट, तो आपका जो भी लिस्ट होगा वो ऑटोमेटिकली सॉर्ट हो जाएगा। उसी तरीके से और एक function है Sorted, उसका भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस एपिसोड के अंदर खास करके हम लोग देखने वाले हैं Bubble Sort. तो इसके अंदर हम लोग हमारा खुद का लॉजिक लगाएंगे और जो हमारे लिस्ट के अंदर जो एलिमेंट होते हैं उसको हम लोग करेंगे सॉर्ट। तो फ्रेंड, अगर आपने मेरा जो लाइव सिक्स वाला जो एपिसोड है या फिर आप लाइव बोल सकते हो, तो इस प्रोग्राम के अंदर जो हम लोगों ने लॉजिक लिखा था वो क्या कर रहा था, तो मैंने जैसे बोला कि जितने भी डुप्लीकेट एलिमेंट हो गए उसको काउंट करके हम लोग को रिटर्न कर रहा था, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसी को आप बोल सकते हो एल्गोरिदम, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके अंदर भी मैंने काफ़ी डीपली एक्सप्लेन किया था, लेकिन मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि जैसे हम लोग बोलते हैं कि यूट्यूब का एल्गोरिदम, फिर इंस्टाग्राम का एल्गोरिदम, जैसे यूट्यूब का एल्गोरिदम कैसे काम करता है कि अगर मैंने कोई वीडियो अपलोड किया, उसके अंदर बहुत सारे लाइक होंगे, बहुत सारे कमेंट होंगे, तो उस हिसाब से वो जो यूट्यूब का एल्गोरिदम होता है मेरा वीडियो सबसे ऊपर यूट्यूब के अंदर लेके आएगा और बाकी जो नॉन सब्सक्राइबर यूज़र है उनको भी वो सजेस्ट कर सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से यूट्यूब का एल्गोरिदम काम करता है। तो इन शॉर्ट एल्गोरिदम क्या है, तो एक सिंपल सा कोड ही है जिसके अंदर हम लोग कुछ डेटा डालते हैं, वो डेटा को प्रोसेस करता है और उसमें से हम लोग को कुछ डेटा फिर से रिटर्न कर देता है। तो फ्रेंड ये एपिसोड देखने से पहले मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आपको जो मेरा लाइव सिक्स है वो भी आपको देखना है, तो आपको बहुत अच्छे से आइडिया आएगा कि किस तरीके से कोड, एल्गोरिदम वो सब चीज़ें काम करती है। तो फ्रेंड इस एपिसोड के अंदर हम लोग एल्गोरिदम डिज़ाइन करने वाले, या फिर आप बोल सकते हो हम लोग जो सिंपल सा लॉजिक लिखेंगे, सिंपल सा जो हम लोग कोड लिखेंगे उसको आप बोल सकते हो एल्गोरिदम, जिसके अंदर हम लोग एक लिस्ट पास करेंगे और वो लिस्ट को क्या करेगा, एक तो डिसेंडिंग ऑर्डर में करेगा या फिर असेंडिंग ऑर्डर के अंदर करेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले जो असेंडिंग ऑर्डर वाला जो लॉजिक है वो हम लोग देख लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो सबसे पहली जो चीज़ है, आप जो भी प्रोग्राम सॉल्व करोगे, जो भी कोड करोगे, ठीक है फ्रेंड्स, जो भी कॉम्प्लेक्स प्रोग्राम होता है उसको सॉल्व करने का एक तरीका होता है जिसको हम लोग बोलते हैं लॉजिक, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर आपका जो लॉजिक है वो अगर क्लियर हो गया तो कोडिंग लिखने में कोई बड़ी बात नहीं है। कोडिंग तो बस एक तरीका है जो हमारा computer समझता है, जो Python समझता है, ठीक है फ्रेंड्स। लेकिन उसके अंदर जो हम लोगों ने लॉजिक लिखा होता है वो मेन होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसे Bubble Sort का लॉजिक एकदम सिंपल है, तो इसके अंदर क्या होता है, तो समझ लो जैसे एक लिस्ट है, उसके अंदर मैंने कुछ इस तरीके से सेवन सिक्स फोर थ्री इस तरीके से मैंने इनपुट लिया हुआ है। तो Bubble Sort का एक मेन स्टेप है, उसके अंदर वो हमेशा दो एलिमेंट उठाता है पहले, ठीक है फ्रेंड्स। तो एक ए सेवन एक एलिमेंट हुआ, फिर सिक्स दूसरा एलिमेंट हुआ, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये दोनों एलिमेंट को वो सबसे पहले कंपेयर करता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग इसके अंदर डालने वाले हैं एक कंडीशन। तो अगर ये जो पहला वाला एलिमेंट है वो अगर दूसरे एलिमेंट से बड़ा होता है, ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग को क्या करना है, तो अभी हम लोग को असेंडिंग ऑर्डर करना है, मतलब सेवन तो पहले नहीं आना चाहिए, सेवन तो पीछे जाना चाहिए। तो एकदम सिंपल सा लॉजिक है। यहाँ पे हम लोग दो नंबर कंपेयर करेंगे, दो नंबर कंपेयर करेंगे, उसमें से जो पहला नंबर अगर बड़ा होगा तो इसको हम लोग पीछे रख देंगे। तो अगर ऐसी कंडीशन आती है जिसमें जो दो नंबर को कंपेयर करने के बाद जो पहला नंबर होता है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखना, पहला नंबर अगर बड़ा होगा तो हम लोग क्या करेंगे, स्वैप कर देंगे। तो आप नीचे देख सकते हो, तो नीचे एक नया एरे बन जाएगा और उसके अंदर आगे छः आ जाएगा और पीछे सेवन चला जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन दोनों को हम लोग कर देंगे स्वैप। तो फ्रेंड इस केस में हम लोग यूज़ करने वाले हैं स्वैपिंग का लॉजिक, इसलिए मैंने वो लाइव करवाया था स्पेशली, जिसके अंदर हम लोग नंबर को स्वैप कर सकते हैं। एक वैल्यू, एक नंबर की वैल्यू दूसरे वेरिएबल के अंदर डालेंगे, दूसरे वेरिएबल की वैल्यू पहले वाले वेरिएबल के अंदर डालेंगे। इस तरीके से इसको हम लोग बोलते हैं स्वैप। ठीक है फ्रेंड्स, तो, तो मैं जो भी ट्यूटोरियल बनाता हूँ, जो भी एपिसोड बनाता हूँ, जो भी मैं लाइव करवाता हूँ, उसके पीछे एक पर्पज़ है। तो फ्रेंड्स सिंपल उसके पीछे एक ही पर्पज़ है कि मैं जाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक भी अगर आपने एपिसोड स्किप किया, एक भी लाइव अगर आपने स्किप किया तो आपको आगे का टॉपिक समझ में नहीं आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसीलिए आपको मेरे एपिसोड भी देखने हैं, लाइव भी देखने हैं, और एक बार एपिसोड वीडियो देखने के बाद आपको उसको मैं जैसे बोलता हूँ कि 10-20 बार आपको प्रैक्टिस करना ही करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप खुद प्रैक्टिस करोगे तब आपको प्रॉब्लम फेस होगी और उसके बाद आपको ऑटोमेटिकली आपके दिमाग को आदत हो जाएगी कि किस तरीके से programming काम करता है, उसके टूल्स काम करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके अंदर सिंपल सा लॉजिक है। इसके अंदर सबसे पहले वो दो नंबर उठाता है, अगर पहला नंबर अगर बड़ा होगा तो उसको हम लोग सिंपल कर देंगे स्वैप। ठीक है फ्रेंड्स, तो आगे के दो नंबर तो अभी चेक हो गए। उसके बाद ये पहला नंबर को छोड़ के दूसरे नंबर और तीसरा नंबर, ठीक है फ्रेंड्स, तो इन दोनों के बीच में अभी कंपैरिजन होगा। तो इसके अंदर फिर से अभी ये पहला नंबर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो क्योंकि अभी हमारे पास दो नंबर है सेवन और फोर, तो इसमें से जो पहला नंबर है वो हो गया सेवन, तो सेवन फिर से बड़ा हो गया, तो इसको हम लोग फिर से कर देंगे स्वैप। ठीक है फ्रेंड्स, तो फोर आगे आ गया, सेवन पीछे चला गया। इस तरीके से ये प्रोसेस चलती रहती है चलती रहती है जब तक हमारा पूरा एरे असेंडिंग ऑर्डर में सेट नहीं हो जाता। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो लास्ट आउटपुट आएगा उसके अंदर आप देख सकते हो थ्री फोर सिक्स सेवन, तो हमारा जो लिस्ट है वो कुछ इस तरीके से असेंडिंग ऑर्डर के अंदर शॉर्ट हो गया है। तो फ्रेंड अभी हम लोगों ने थियरिकल तो बहुत देख लिया है, अभी हम लोग डायरेक्टली करते हैं प्रैक्टिकल। तो इसके अंदर सबसे पहले तो एक वेरिएबल मैं ले लेता हूँ और इसके अंदर अभी जो इनपुट था वही हम लोग इसके अंदर रख देते हैं फोर और थ्री। तो फ्रेंड पहले हम लोग फिलहाल समझ लेते कि किस तरीके से Bubble Sort काम करता है। तो वो क्या करता है कि आगे के दो नंबर उठाता है, उन दोनों को पहले वो कंपेयर करेगा। अगर दोनों, अगर जो पहला एलिमेंट है वो अगर बड़ा होगा तो उसको वो कर देगा स्वैप। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम लोग को पहले कंडीशन डालना पड़ेगा, नंबर लिस्ट, उसमें से जो पहला एलिमेंट है उसको हम लोग कंपेयर करेंगे दूसरे एलिमेंट के साथ। ठीक है फ्रेंड्स, तो ज़ीरो मतलब पहला एलिमेंट और सेकंड जो पोजीशन है मतलब वन इंडेक्स पे जो एलिमेंट होगा उसको हम लोग कंपेयर करेंगे। तो जो पहला एलिमेंट है वो अगर दूसरे एलिमेंट से बड़ा होगा तो हम लोग इन दोनों की जो जगह है वो हम लोग इन शॉर्ट स्वैप कर देंगे। तो अभी यहाँ पे आपको स्वैप का जो लॉजिक है वो काम आएगा। तो अगर आपने जो मेरा पिछला लाइव देखा होगा उसके अंदर मैंने स्वैप काफ़ी डीपली और तीन तीन चार चार मैंने लॉजिक बताया, वो को, कोई भी लॉजिक जो भी आपको इजी लगे वो लॉजिक आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल जो आ, जो नॉर्मल वाला लॉजिक है वही मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जो एक ही लाइन के अंदर हम लोग ख़त्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से स्वैप कर देता हूँ। तो ये जो लॉजिक है वो क्या करता है, तो नंबर जो ज़ीरो पोजीशन है वहाँ पे वन वाला असाइन हो जाएगा इसके अंदर और ज़ीरो वाला असाइन हो जाएगा वन के अंदर, मतलब सिक्स चला जाएगा आगे, सेवन चला जाएगा पीछे। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से स्वैपिंग ये काम करता है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, फिर से यहाँ पे जो लिस्ट है वो मैं प्रिंट करता हूँ और हम लोग देखते हैं कि स्वैप हुआ कि नहीं। उसको मैं यहाँ पे रन करके देखता हूँ Python live dot P Y. तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो सिक्स आगे आ गया और सेवन पीछे चला गया, लेकिन जो हमारा ओरिजिनल लिस्ट है उसके अंदर आप देख सकते हो सेवन आगे है और सिक्स पीछे है। ठीक है फ्रेंड्स, तो सिंपल मैंने जैसे बताया कि एकदम सिंपल सा लॉजिक है। यहाँ पे हमेशा वो दो दो नंबर लेता है, अगर आगे वाला एलिमेंट बड़ा होगा तो उसको हम लोग को करना है कुछ इस तरीके से स्वैपिंग। तो आपका जो छः है वो सेवन वाली पोजीशन पे चला जाएगा और जो सेवन है वो सिक्स वाली पोजीशन पे चला जाएगा, मतलब इन शॉर्ट हो जाएगा वो स्वैप, इंटरचेंज हो जाएगा, सिक्स आगे चला जाएगा, सेवन पीछे चला जाएगा। तो आप आउटपुट के अंदर भी देख सकते हो सिक्स आगे आ गया और सेवन पीछे चला गया। तो अभी हम लोगों ने आगे के दो एलिमेंट चेक कर लिया, लेकिन अभी Bubble Sort यहाँ पे स्टॉप नहीं हो जाता है। वो अब अभी क्या करेगा, पहला वाला एलिमेंट छोड़ के आगे के दो एलिमेंट और सिंपल कंपेयर करेगा। तो अभी हम लोग यहाँ पे फिर से कंपेयर करते हैं इफ़ नंबर लिस्ट वन. ठीक है फ्रेंड्स, वन मतलब इस वाली पोजीशन को हम लोग कंपेयर करेंगे ये वाली पोजीशन के साथ, तो इसका इंडेक्स है वन और इसका इंडेक्स हो जाएगा टू। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग वही यहाँ पे कंपेयर करते हैं, वन को हम लोग कंपेयर करेंगे टू से। अगर फिर से जो वन पोजीशन पे जो भी एलिमेंट होगा वो अगर बड़ा होगा ये सेकंड वाले एलिमेंट से, तो हम लोग इसको फिर से कर देंगे स्वैप। तो इसको मैं यहाँ से फिर से कर लेता हूँ कॉपी और यहाँ पे मैं कर देता हूँ पेस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसीलिए मैं हर एक एपिसोड के अंदर बोलता हूँ कि आपको एक भी एपिसोड स्किप नहीं करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको जो लाइव वाला एपिसोड है वो भी आपको ज़रूर ज़रूर देखना है, जिसके अंदर मैंने स्वैप कैसे होता है वो मैंने सिंपल और काफ़ी डीपली एक्सप्लेन किया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो वो ही मैं यहाँ पे रिपीट करने जाऊँगा तो ये वाला एपिसोड फिर से बड़ा हो जाएगा, इसलिए आपको मेरे पिछले एपिसोड देखने हैं और प्रैक्टिस तो ज़रूर ज़रूर करना है। तो अभी यहाँ पे हम लोग वन को रिप्लेस कर देते हैं टू से, तो सिंपल सा लॉजिक है, यहाँ पे खाली नंबर ही इंटरचेंज करना होता है। तो ये वाली वैल्यू स्टोर होती है इसके अंदर और ये वाली वैल्यू स्टोर होती है इसके अंदर। ठीक है फ्रेंड्स, वन टू यहाँ पे लिखा है, लेकिन यहाँ पे टू और वन ऐसा आप लिख सकते हो। अभी हम लोग इसको फिर से प्रिंट करके देखते हैं नंबर लिस्ट को, तो क्या होता है। फिर से मैंने रन किया तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, पहला पहले टाइम जब उसने स्वैप किया तो यहाँ पे वैल्यू थी सिक्स और सेवन, तो उसने इंटरचेंज कर दिया। उसके बाद ये जो दूसरा वाला जो लॉजिक है, तो ये लॉजिक जब भी एग्जीक्यूट हुआ तो उसने सेवन और फोर को कंपेयर किया। ठीक है फ्रेंड्स, तो सेवन मतलब वन वाली इंडेक्स पे है सेवन और सेकंड वाली इंडेक्स पे है फोर। ठीक है फ्रेंड्स, फोर यहाँ पे आप देख सकते हो। तो सेवन फिर से बड़ा हो गया फोर से, तो इन दोनों की जो पोजीशन है वो इंटरचेंज हो गई, मतलब नंबर स्वैप हो गया, फोर आगे चला गया और सेवन पीछे चला गया। फिर से हम लोग को क्या करना है, तो यही लॉजिक हम लोग को रिपीट करना है, लेकिन आगे के दो नंबर के लिए। मतलब अभी हम लोगों ने आ, पहले तो ये दो नंबर कंपेयर किया, उसके बाद कुछ इस तरीके से सॉर्टिंग हुआ, उसके बाद हम लोग कंपेयर करेंगे ये दो नंबर, तो वो भी यहाँ पे शॉर्ट हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम लोग आगे के दो नंबर चेक करेंगे सेवन और थ्री। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब यहाँ पे हम लोग कंपेयर करेंगे टू को, टू वाला जो इंडेक्स है उसको थ्री वाले इंडेक्स के साथ, उसको हम लोग फिर से यहाँ पे करेंगे स्वैप। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे आ जाएगा थ्री और यहाँ पे आ जाएगा टू। तो फिर से हम लोग इसको रन करके देखते हैं, तो यहाँ पे सिक्स और सेवन स्वैप हुआ, उसके बाद यहाँ पे सेवन बड़ा था फोर से, तो फिर से फोर और सेवन स्वैप हो गया। उसके बाद यहाँ पे कंपेयर हुआ, यहाँ पे मतलब ये वाला लॉजिक जब एग्जीक्यूट होगा तो क्या कंपेयर करेगा, सेवन और थ्री, सेवन फिर से बड़ा हुआ तो फिर से उसकी वैल्यू जो है वो स्वैप हो गई। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आप देख सकते हो कि काफ़ी सिंपल लॉजिक है, दो दो नंबर हम लोग हमेशा कंपेयर करेंगे और उसको हम लोग स्वैप कर देंगे। लेकिन अभी आप देख सकते हो मैं जो लॉजिक लिख रहा हूँ इसके अंदर हमेशा इतना जो लॉजिक है मुझे कॉपी करना पड़ रहा है, फिर उसके अंदर हर बार एक एक नंबर एक एक नंबर मुझे रिपीट करना पड़ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जब भी programming के अंदर कुछ चीज़ें रिपीट होती है तो हम लोग सिंपल क्या करते हैं, फॉर लूप यूज़ करते हैं। तो वही अभी मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। तो सिंपल ये जो रिपीट लॉजिक है इसको मैं निकाल देता हूँ और इतना जो हमारा मेन लॉजिक है इसको हम लोग रख देते हैं सिंपल फॉर लूप के अंदर। यहाँ पे मैं ले लेता हूँ आई इन रेंज जीरो से लेके जो भी हमारा लिस्ट की साइज होगी उतना यहाँ पे घूमना चाहिए। तो जीरो से लेके फोर, तो जो भी लूप होगा जीरो से लेके फोर तक वो घूमेगा। मैंने यहाँ पे जीरो लिया है क्योंकि हमारा इंडेक्स स्टार्ट होता है जीरो से, ठीक है फ्रेंड, इसलिए मैंने जीरो लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे और एक फॉर लूप ले रहा हूँ क्योंकि एक फॉर लूप से काम नहीं चलेगा, तो यहाँ पे लेनी पड़ेंगी आपको दो फॉर लूप, और वो क्यों लेना पड़ेगा वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। पहले तो हम लोग इसको लिख लेते हैं और शॉर्टिंग हो रहा है कि नहीं वो हम लोग चेक कर लेते हैं। तो ये जो लॉजिक हम लोगों ने लिखा है, अभी ये जो प्रिंट है ये मैं फ़िलहाल निकाल देता हूँ क्योंकि उसका काम नहीं है, और इसके मैं अंदर ले लेता हूँ। और यहाँ पे हम लोग को कंपेयर करना है दो दो एलिमेंट, मतलब दो दो नंबर। तो यहाँ पे जे के अंदर पहले जीरो स्टोर होगा, तो जीरो को हम लोग को कंपेयर करना है फर्स्ट वाले इंडेक्स के साथ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ जे प्लस वन, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप अभी फॉर लूप है तो उसके हिसाब से हम लोग को आपको कोड चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं जीरो लिखूंगा, यहाँ पे वन लिखूंगा तो नहीं चलेगा क्योंकि फिर हर बार वो जीरो और वन को ही चेक करेगा। लेकिन अभी हमारे पास है लूप। लूप हम लोग को क्या रिटर्न कर रहा है, तो एक एक इंडेक्स रिटर्न करेगा। जे के अंदर जीरो स्टोर होगा, वन स्टोर होगा, टू स्टोर होगा, तो वही एक एक एलिमेंट हम लोग यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं। तो हमारा मेन लॉजिक क्या था, तो दो दो नंबर हम लोग को कंपेयर करना है, तो दो नंबर मैंने ले लिया। यहाँ पे जे मतलब जीरो, अगर समझो कि मतलब जब फर्स्ट टाइम लूप चलेगी तो जे के अंदर स्टोर होगा जीरो, तो नंबर लिस्ट ऑफ जीरो, उसके बाद नंबर लिस्ट ऑफ वन, क्योंकि जी की वैल्यू जीरो होगी तो उसके अंदर हम लोगों ने वन सिंपल ऐड कर दिया। तो अभी हम लोग सिंपल जो स्वैप का लॉजिक है वो हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं। यहाँ पे फिर उसका उल्टा हो जाएगा, यहाँ पे जे प्लस वन पहले आएगा, उसके बाद यहाँ पे आएगा जे, ठीक है फ्रेंड्स। तो कुछ इस तरीके से अभी हमारा लॉजिक ख़त्म हो गया है। अभी लास्ट में पूरा लॉजिक मतलब पूरा फॉर लूप ख़त्म होने के बाद मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ नंबर लिस्ट को। तो अभी हम लोग देखते हैं कि स्वैप हुआ है कि नहीं। तो फ्रेंड आप देख सकते हो यहाँ पे list index out of range, मतलब जो हम लोग खास करके ये जो हम लोगों ने लिखा है जे प्लस वन, तो इसमें क्या हो जाएगा, वो आउट ऑफ इंडेक्स चला जाएगा। मतलब जब भी जे के अंदर थ्री स्टोर होगा, थ्री मतलब जीरो वन टू थ्री, ठीक है फ्रेंड्स, चार एलिमेंट है तो लूप हमारी तीन बार मतलब थर्ड इंडेक्स तक ही जानी चाहिए, लेकिन जे के अंदर थ्री है, लेकिन अभी हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है जे प्लस वन मतलब वो फोर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स तो एक्स्ट्रा यहाँ पे हम लोगों ने एक ऐड किया है, उस वजह से यहाँ पे आ रहा है list index out of range. तो हम लोग सिंपल क्या करते हैं, इसमें से हम लोग एक माइनस कर देंगे और जो लास्ट वाला एलिमेंट है वहाँ तक हम लोग लूप को लेके ही नहीं जाएँगे। क्यों नहीं लेके जा रहे? क्योंकि हम लोग उसको ऑलरेडी जे प्लस वन से हम लोगों ने यहाँ पे चेक कर लिया है। ठीक है फ्रेंड्स तो अगर आपको यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा तो सिंपल आप यहाँ पे प्रिंट लिखो और इसके अंदर जो नंबर लिस्ट जो है, नंबर लिस्ट ऑफ जे, उसके बाद जे प्लस वन इसकी वैल्यू आप प्रिंट करके देख सकते हो तो आपको आइडिया आ जाएगा। तो फिलहाल तो मैं नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको माइनस वन तो लिखना ही पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे माइनस वन लिख दिया है और अभी हम लोग इसको रन करके देखते हैं। वाह, देखा फ्रेंड आपने, तो हमारा जो भी लिस्ट था वो पूरा शॉर्ट हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने आपको काफ़ी स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन किया। तो पहले तो मैंने पूरा लॉजिक रिपीट लिखा था जिसके अंदर दो दो एलिमेंट चेक कर रहे थे। अभी वही लॉजिक को मैंने सिंपल एक लूप के अंदर रख दिया, जो क्या करेगा तो हमेशा हमारे दो दो एलिमेंट चेक करेगा और उसको वो ऑटोमेटिकली स्वैप कर देगा। ऑटोमेटिक कैसे करेगा, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे लिखा है जे, तो जे के अंदर एक एक टाइम पे एक एक इंडेक्स स्टोर होगा और वो दो दो नंबर को स्वैप करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आप सोचोगे कि मैंने यहाँ पे दो फॉर लूप क्यों लिया। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग ये जो Bubble Sort वाला जो लॉजिक है, जो एल्गोरिदम है, तो फ्रेंड अभी हम आप बोल सकते हो कि ये जो लॉजिक है इसको आप लॉजिक बोलो, कोड बोलो और आप इसको एल्गोरिदम भी बोल सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस एल्गोरिदम के अंदर क्या हो रहा है, तो कोई भी अगर पूछेगा तो आप बता सकते हो कि इसके अंदर हमेशा दो दो नंबर चेक होता है। अगर पहला वाला एलिमेंट बड़ा होगा तो उसको हम लोग सिंपली कर देंगे स्वैप। तो इस एल्गोरिदम को नाम दिया गया है Bubble Sort. तो आप में से बहुत लोग को अभी क्वेश्चन आ रहा होगा कि Bubble Sort ही क्यों इसको बोलते हैं, तो अगर आप इंटरनेट पे सर्च करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो फिलहाल मैं आपको बता देता हूँ, बचपन में हम लोग साबुन का पानी बना के फिर उसके अंदर स्टोव डाल के हम लोग जैसे फूक मारते थे तो उसमें से बबल बनते थे। तो उसमें से जो स, स, सबसे छोटा वाला जो बबल होता था वो सबसे पहले गिरता था, बड़ा वाला फिर धीमे धीमे नीचे गिरता था। मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, जो हमारे एरे एलिमेंट होते हैं वो धीमे धीमे करके पीछे पीछे जाता है। मतलब जो बड़ा वाला एलिमेंट होगा वो धीमे धीमे करके पीछे जाता है और लास्ट में वो पूरा शॉर्ट हो जाता है। तो इसी तरीके से जो बबल वाला जो लॉजिक है, जो धीमे धीमे करके ज़मीन पे गिरता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वो सोच के जिसने भी ये Bubble Sort फाइंड किया होगा, जिसने भी इसका संशोधन किया होगा, उसने इसका नाम रखा है Bubble Sort. इसके अंदर एक एक एलिमेंट धीमे धीमे करके वो शॉर्ट होता है। तो फ्रेंड ये जो हम लोगों ने अभी कोड लिखा, इसी को आप बोल सकते हो एल्गोरिदम। तो ये एल्गोरिदम क्या करता है, तो इसके अंदर हम लोग को एक सिंपल लिस्ट पास करना होता है, वो उसके हिसाब से प्रोसेस करता है और हम लोग को लिस्ट को शॉर्ट करके देता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से जो कोड होते हैं जिसके अंदर फॉर लूप आता है, डिसीजन आता है, डिसीजन मतलब वो डिसाइड करता है कि कौन सा एलिमेंट कहाँ पे रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से जो कोडिंग होता है, programming होता है, इसको हम लोग बोलते हैं, काफ़ी programming लैंग्वेज के अंदर काफ़ी टेक्निकल जो वर्ड है इसको हम लोग बोलते हैं एल्गोरिदम। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इसको एल्गोरिदम बोल सकते हो। तो अगर आपने Bubble Sort सीख लिया, मतलब आप खुद, मतलब आप बोल सकते हो कि आपने एल्गोरिदम बनाना सीख लिया। एकदम सिंपल है फ्रेंड, programming का यही जलवा है, इसलिए मुझे programming काफ़ी पसंद है। इसके अंदर हम लोग काफ़ी सारे interesting चीज़ें कर सकते हैं, नई नई चीज़ें कर सकते हैं। अब ये जो मैंने शॉर्ट किया इसको हम लोग Bubble Sort बोलते हैं। उसी तरीके से ये नंबर को शॉर्ट करने के मतलब काफ़ी सारे तरीके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपको कोई दूसरा तरीका पता होगा तो आप वो इम्प्लीमेंट कर सकते हो। तो फिलहाल तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैंने आपको Bubble Sort सिखाया उसी तरीके से मार्केट के अंदर मतलब software development के अंदर इंसर्शन सॉर्ट, फिर मर्ज सॉर्ट, ऐसे बहुत तरीके के सॉर्ट है। उसमें से जो काफ़ी फेमस है Bubble Sort, और वो खास करके आपको इंटरव्यू के अंदर भी आपको Bubble Sort काफ़ी मतलब ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए मैंने ये आपको करवाया। तो फ्रेंड अभी हम लोगों ने ये जो एल्गोरिदम डिज़ाइन किया, जो कोड हम लोगों ने डिज़ाइन किया, इसके अंदर अभी आप कोई भी नंबर पास कर सकते हो और ये जो हमारा कोड है वो आपको आपकी लिस्ट सॉर्ट करके दे देगा। तो इन शॉर्ट में बोलना चाहता हूँ कि आपको अभी हम लोगों ने इसके अंदर फिक्स नंबर ले लिया है, तो इसको आपको अभी यूज़र के पास से इनपुट लेना है। तो यहाँ पे मैं फ़िलहाल तो ज़ीरो से लेके पाँच फिक्स लूप चला देता हूँ, लेकिन अगर ये पाँच भी अगर आपको यूज़र से इनपुट लेना हो तो आप ले सकते हो। फ़िलहाल तो आ, मैं यहाँ पे पाँच नंबर इनपुट लेता हूँ यूज़र के पास से, और हम लोग क्या करेंगे इस लिस्ट के अंदर उसको कर देंगे अपेंड। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे लिस्ट function काम आएगा, इसीलिए आप मैं, मैं रिपीट करता हूँ हर बार। तो ये जो अपेंड function है ये कैसे काम करता है, ये ऑलरेडी मैंने लिस्ट वाला जो पिछला एपिसोड है उसके अंदर एक्सप्लेन किया हुआ है। तो फिर से मैं इसको रन करता हूँ, तो यहाँ पे हम लोग को एरर आ रही कि number list is not define. तो उसको यूज़ करने से पहले हम लोग को उसको डिक्लेयर करना पड़ेगा या फिर डिफाइन करना पड़ेगा। तो इसको हम लोग फिर से क्लियर कर लेते हैं, फिर से रन करते हैं। यहाँ पे मैं डालता हूँ फिफ्टी, उसके बाद मैं डालता हूँ टेन, उसके बाद मैं डालता हूँ थर्टी, अभी मैंने डाला फाइव, अभी मैं डालता हूँ थर्टी थ्री। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले फाइव आना चाहिए, फिर टेन, फिर थर्टी, थर्टी थ्री, फिफ्टी। तो अभी मैं एंटर करता हूँ तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो हमारे एल्गोरिदम के अंदर हमारा डेटा गया, उसने प्रोसेसिंग किया, डिसीजन लिया, स्वैप किया, उसके बाद फाइनल आउटपुट हम लोग को क्या मिला, तो पूरा असेंडिंग ऑर्डर में Sorted लिस्ट। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो चार लाइन का कोड है जो हमारा एल्गोरिदम जो हम लोगों ने अभी डिज़ाइन किया वो है खाली चार लाइन का, जिसके अंदर आप डेटा पास करो, डेटा को डिसीजन करेगा, प्रोसेस करेगा, फॉर लूप चलाएगा, स्वैप करेगा और आपको Sorted एरे रिटर्न करके दे देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से आप कस्टम लॉजिक लगा सकते हो जिसके अंदर आप लिस्ट को सॉर्ट कर सकते हो। लेकिन Python के अंदर जो लिस्ट होता है इसको सॉर्ट करने का ऑलरेडी function उन लोगों ने बना के रखा है। तो मैं यहाँ पे Python का जो इंटरप्रेटर है वो मैं ओपन कर लेता हूँ और इसके अंदर एक लिस्ट में ले लेता हूँ, जैसे जैसे नंबर लिस्ट, और इसके अंदर फिर से मैं डालता हूँ सेवन, फिर सिक्स, फिर फोर, फिर थ्री, हाँ सॉरी थ्री, फिर फोर, फिर यहाँ पे मैं डाल देता हूँ टू, उसके बाद इंटर। अभी हम लोग इसको फ़िलहाल तो प्रिंट करके देखते हैं। तो जो हम लोगों ने इनपुट किया था वही उसके अंदर है, लेकिन अभी मैं यूज़ करता हूँ Sort function जो ऑलरेडी Python के अंदर है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये वाला function जैसे हम लोग integer function, float, S T R function और स्ट्रिंग function हम लोगों ने बहुत सारे देखे, अपर केस, लोअर केस, उसी तरीके से Sort function है जो आप लिस्ट के साथ यूज़ कर सकते हो। तो खाली आपको Sort लिखना है और आपका जो एरे होगा, जो लिस्ट होगा, वो ऑटोमेटिकली सॉर्ट हो जाएगा। तो अभी मैं यहाँ पे नंबर लिस्ट को प्रिंट करता हूँ। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो टू, थ्री, फोर, सिक्स और सेवन। ठीक है फ्रेंड्स, तो जब भी ये Sort function जब एग्जीक्यूट होता है तो उन लोगों ने ये जो Sort function है उसके अंदर कुछ इस तरीके से कोड किया होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यही कोड किया होगा ऐसा नहीं बोल रहा हूँ मैं, उन लोगों ने सॉर्टिंग वाला कुछ ना कुछ कोड तो किया ही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो वो सॉर्ट करके आपको डायरेक्टली दे देता है। तो Python के अंदर एटलीस्ट आपको इस तरीके से अलग से लॉजिक नहीं लिखना पड़ेगा। लेकिन जो पुरानी लैंग्वेज थी जैसे सी, सी प्लस प्लस, उसके अंदर मोस्टली लैंग्वेज के अंदर आपको इस तरीके से Bubble Sort करना ही पड़ता है। लेकिन Python काफ़ी स्मार्ट है और उन्होंने ऑलरेडी function प्रोवाइड करके दिया है, तो वो function हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया Sort function.
इसके अंदर हम लोग और एक पैरामीटर पास कर सकते हैं। फिलहाल तो मैं नंबर लिस्ट को फिर से डिक्लेयर करता हूँ, इसको हम लोग फिर से प्रिंट करके देखते हैं। तो अभी ये असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में नहीं है, तो अभी इसको मैं Sort करता हूँ, लेकिन इसको हम लोग रिवर्स Sort करते हैं, मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर। ठीक है फ्रेंड, डिसेंडिंग ऑर्डर में कर रहा हूँ। तो रिवर्स यहाँ पे आपको सिंपल ट्रू लिख देना है और उसके बाद नंबर लिस्ट को हम लोग प्रिंट करके देखते हैं। तो सबसे पहले बड़ा नंबर फिर छोटा छोटा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आप यहाँ पे simple reverse equal to true pass करोगे तो वो रिवर्स Sort आपको करके दे देगा। तो फ्रेंड रिवर्स के अंदर क्या होता है, तो इसके अंदर भी दो दो नंबर कंपेयर होता है और जो बड़ा एलिमेंट होगा उसको वो आगे लेके जाता है, बस इतना ही लॉजिक है। अभी ये जो असेंडिंग वाला Sort था उसके अंदर क्या होता है, तो जो बड़ा एलिमेंट होता है मतलब नंबर वन, मतलब आगे का नंबर जो बड़ा होता है उसको हम लोग पीछे लेके जाते हैं, लेकिन डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर रिवर्स के अंदर उल्टा हो जाता है, जो बड़ा नंबर होगा उसको हम लोग आगे लेके जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो सिंपल सा लॉजिक है। तो वो लॉजिक अभी आपको खुद को लगाना है। यहाँ पे मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ कि आपको सिर्फ ये जो कंडीशन है, ये कंडीशन ही आपको एक सिंपल सा इस कंडीशन के अंदर चेंज करना है और आपका ये जो Bubble Sort है वो डिसेंडिंग ऑर्डर में काम करने लग जाएगा। तो फ्रेंड अभी हम लोगों ने Bubble Sort देखा सॉर्टिंग करने के लिए, उसके बाद Sort function देखा, उसके बाद हम लोगों ने उसको रिवर्स भी कर लिया। उसी तरीके से Python के अंदर और एक function है Sorted, इसके अंदर भी आप कुछ इस तरीके से नंबर लिस्ट पास कर सकते हो। तो ये जो Sort function है वो डायरेक्टली लिस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर मिल जाता है, लेकिन, लेकिन Python के अंदर ग्लोबल Sorted function भी है, वो भी आप यूज़ कर सकते हो, तो सेम ही काम करता है वो। लेकिन ये जो Sorted है ये एक नया एरे, नया लिस्ट आपको रिटर्न करके देगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे two three four six seven पूरा ऑर्डर में हो गया, लेकिन आप नंबर लिस्ट प्रिंट करोगे तो वो ऑर्डर में नहीं होगा। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखना Sorted और ये जो Sort है इसके अंदर एक, एक ही डिफरेंस है। ये Sort क्या करता है, तो ये जो मेन लिस्ट है, जो हमारा लिस्ट वेरिएबल है, उसी के अंदर डायरेक्टली चेंज कर देता है। लेकिन ये Sorted function जो है वो हमको एक नया लिस्ट रिटर्न करता है और ओरिजिनल लिस्ट के अंदर कुछ भी चेंज नहीं होगा। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से आप नंबर को Sort कर सकते हो। खास करके इंटरव्यू के अंदर भी आपको ये जो Bubble Sort है ये खास करके आपको पूछा जाएगा, इसलिए आपको इसकी प्रैक्टिस करना है। और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती होगी तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हो, लेकिन आपको पहले तो इसकी जितना हो सके उतनी आपको प्रैक्टिस करना है। और मैंने आप वीडियो के अंदर देख सकते हो मैंने काफ़ी स्टेप बाय स्टेप दो दो एलिमेंट दो दो एलिमेंट मैंने चेक करके आपको बताया, उसके बाद मैंने फॉर लूप यूज़ किया। और फ्रेंड एपिसोड ख़त्म करने से पहले मैं अभी हमारा जो मेन क्वेश्चन था कि हम लोगों ने इसके अंदर दो फॉर लूप क्यों यूज़ किया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो Bubble Sort वाला जो एल्गोरिदम है इसके अंदर जो हम लोग नंबर कर नंबर जो कंपेयर करते हैं वो नंबर हम लोग हर एक एलिमेंट को हर एक एलिमेंट के साथ हम लोग को कंपेयर करना है। मतलब अगर आपका जो लिस्ट है उसके अंदर अगर पाँच एलिमेंट है तो फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव तो ट्वेंटी फाइव टाइम आपकी लूप चलनी चाहिए। मतलब हर एक एलिमेंट को हर एक एलिमेंट के साथ हम लोग को कंपेयर, पूरा का पूरा कंपेयर करना होता है। अगर आपका लिस्ट के अंदर चार एलिमेंट है तो फोर मल्टीप्लाई बाय फोर तो सिक्सटीन टाइम आपकी लूप चलनी चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पे ये जो फॉर लूप है इसके ऊपर मैंने और एक फॉर लूप लिया है, तो ये दो लूप का कॉम्बिनेशन मैंने इन शॉर्ट किया हुआ है। तो इससे क्या हो जाएगा, तो आपके एरे जो भी लिस्ट एलिमेंट है हर एक एलिमेंट हर एक जो दूसरा एलिमेंट है उसके साथ पूरा कंपैरिजन होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने जैसे बोला कि अगर आपके लिस्ट के अंदर पाँच एलिमेंट है तो 25 टाइम कंपैरिजन होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, मतलब एक जो एलिमेंट है बाकी सबके साथ, ये जो एलिमेंट है बाकी सबके साथ। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से ये लॉजिक और एल्गोरिदम काम करता है, जिसके अंदर हम लोग को हर एक एलिमेंट, इन शॉर्ट ये क्या करता है, हमारा जो एक एलिमेंट होता है वो बाकी सभी एलिमेंट के साथ कंपेयर हो ही जाता है, लेकिन इसके अंदर एक एक्स्ट्रा चीज़ ऐसा है कि वो स्वैप भी करता है। तो इसी को आपको मैं और एक एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हो ये जो मैंने प्रेजेंटेशन बना है इसके अंदर जो मैंने एग्जांपल लिया है इसके अंदर आप देख सकते हो ये पहली फॉर लूप है, जिसके अंदर यहाँ पे आ, एक जो एलिमेंट है फर्स्ट टाइम स्वैप हो रहा है, दूसरी टाइम स्वैप हो रहा है, तीसरी टाइम, फोर टाइम। ठीक है फ्रेंड्स, तो चार बार यहाँ पे लूप चली। उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे fifth time, six time, seven time, eight और नाइन टाइम। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन मैंने जैसे बोला कि यहाँ पे चार एलिमेंट है तो एटलीस्ट सिक्सटीन टाइम तो फॉर लूप चलनी चाहिए थी। ठीक है फ्रेंड्स, तो वो सिक्सटीन टाइम ही चलेगी। तो इसका जो रियल लूपिंग है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो ये रियल लूपिंग है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो पिछला वाला जो डायग्राम था इसके अंदर आप देख सकते हो, इसके अंदर पहली बात तो जो फॉर लूप है, मतलब जो फोर्थ नंबर जो चार चौथी टाइम जब फॉर लूप चलेगा वो तो यहाँ पे मैंने डिस्प्ले ही नहीं किया है, और यहाँ पे दो ही बार फॉर लूप चल रही है। लेकिन ये जो नया डायग्राम है इसके अंदर आप देख सकते हो तो इसके अंदर one two three four four multiply by four in short sixteen time यहाँ पे लूप आपको दिखेगी। और इसके अंदर इसके अंदर यहाँ पे नीचे कुछ भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो लिस्ट है वो प्रॉपरली शॉर्ट हो ही गया था, इसीलिए मैंने उसको यहाँ पे नहीं दिखा था। लेकिन आपकी जो फॉर लूप है वो फिर भी चलेगी, फिर भी चलेगी, फिर भी चलेगी, चलेगी, चलेगी और 16 टाइम तो वो एटलीस्ट घूमने वाली। मतलब जितने भी आपके लिस्ट के अंदर एलिमेंट हो गए उसको 4 मल्टीप्लाई बाय 4, अगर 5 हो गए तो 5 मल्टीप्लाई बाय 5, तो अगर तो यहाँ पे हमारे 4 एलिमेंट है तो वो 16 टाइम घूम ही रही है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि लास्ट टाइम यहाँ पे मतलब ये तीसरे लूप के अंदर वो ऑलरेडी Sort हो ही गया था, इसलिए मैंने उसको फिर से डिस्प्ले नहीं किया था। लेकिन वो फिर भी घूमेगी, लेकिन घूमेगी, लेकिन उसके अंदर कुछ भी स्वैपिंग, कुछ भी स्वैपिंग नहीं होगा, ठीक है फ्रेंड, क्योंकि उसको कंपेयर करने के लिए कुछ है ही नहीं। ऑलरेडी हमारा जो एरे है वो ऑलरेडी Sort हो गया है, लेकिन इसके अंदर फिर भी हमारी लूप चलती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो Bubble Sort के अंदर यही प्रॉब्लम है कि वो क्या करता है, हमारा एरे तो यहीं पे Sort हो ही जाता है, तो भी यहाँ पे लूप घूमती है, घूमती है, घूमती है, घूमती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यही जो लिमिटेशन है वो सॉल्व करने के लिए काफ़ी सारे एल्गोरिदम है, जैसे क्विक Sort है, इंसर्शन Sort है, काफ़ी सारे Sort है, लेकिन अभी फ़िलहाल तो आपको करना है Bubble Sort की प्रैक्टिस। तो फ्रेंड फ़िलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। और अगर आपको programming के अंदर एक्सपर्ट बनना है, आपको अच्छे से कोडिंग करना है, तो सिंपल आपको करना है प्रैक्टिस। और फ्रेंड स्टेप बाय स्टेप आपको जाना है, एक भी स्टेप आपको स्किप नहीं करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर मेरा एपिसोड आपको कुछ सीखने के लिए हेल्प कर रहा होगा तो ये दूसरों को भी हेल्प करेगा, इसीलिए आपके फ्रेंड फैमिली जिसको भी software development में इंटरेस्ट है उनके साथ आपको मेरे सारे ट्यूटोरियल ज़रूर ज़रूर शेयर करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.